हेलो फ्रेंड, मेरा नाम राजेश है। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है how to setup RDP system through Fortinet firewall. Okay, so first हमें अपने फायरवॉल को लॉगिन करना है। मैं अपना फायरवॉल लॉगिन कर रखा हूँ। मेरा ये 60D है, Fortinet 60D। Okay, सो मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। फर्स्ट हम जाएंगे पॉलिसी एंड ऑब्जेक्ट के अंदर, एंड यहाँ पे हम जाएंगे वर्चुअल आईपीज के अंदर, एंड यहाँ पे मेरे जो है ऑलरेडी क्रिएटेड है। मैं आपको उसको ओपन करके भी दिखा दूंगा और मैं नया क्रिएट करके भी मैं आपको दिखा दूंगा। फर्स्ट मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। मेरा ये वाला जो है नेटवर्क क्रिएटेड है। मैं कुछ चीज़ें हाइड रखूंगा because privacy reason. मैं इसको ओपन करता हूँ। ये मेरा rdp configure है। मैं इसको एडिट करता हूँ एंड यहाँ पे आप देख रहे हो ये मेरा rdp system का नाम है। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आप नाम रखना चाहो आप वो रख सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे इंटरफेस में जो है आप अपने WAN 1 WAN 2 जिस पे आपका इंटरनेट लीज लाइन हो या जो भी आपका कनेक्शन आप यूज कर रहे हो सो इंटरनेट के लिए, वो आपका यहाँ पे वो सिलेक्ट हो जाएगा। WAN 1 पे है तो WAN 1 करोगे, WAN 2 पे है तो WAN 2 select करोगे। ओके, एंड then आप यहाँ पे आओगे एक्सटर्नल IP address range में, वो यहाँ पे आपकी पब्लिक IP आएगी, जो भी आपकी पब्लिक IP है। मैं इसको हाइड रखूंगा because privacy reason. सो आप यहाँ पे पब्लिक IP डालोगे एंड मैप ID IP address में आप यहाँ पे डालोगे अपने जिस सिस्टम को आप rdp के थ्रू एक्सेस करना चाहते हो बाहर, सो उसका लोकल IP आएगा यहाँ पे। एंड then आप आओगे पोर्ट फॉरवर्डिंग के इसको करोगे एंड यहाँ पे जो है आप TCP select रहेगा आपका। एंड यहाँ पे आप पोर्ट जो है कस्टमाइज भी कर सकते हो, मैंने कस्टमाइज कर रखा है, या आप बाय डिफॉल्ट जो 3389 होता है rdp का पोर्ट नंबर, सो आप वो बाय डिफॉल्ट भी यूज कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं पोर्ट के थ्रू सिक्योर करके चलूँ, सो आप पोर्ट कस्टमाइज कर दोगे यहाँ पे, सो आपको वो भी यूज कर सकते हो। नया क्रिएट करके दिखाता हूँ। सो मैं यहाँ पे करूँगा क्रिएट न्यू वर्चुअल IP। मैं यहाँ पे रखता हूँ RDP name test RDP and यहाँ पे जो है मैं नेटवर्क क्या सेलेक्ट करूँगा, मेरा क्या है WAN 1 है, because मैं इस नेटवर्क को सोर्स इंटरफेस मान के चल रहा हूँ because मेरे पास अभी एक ही नेट है। सो यहाँ पे हमारा जो पब्लिक IP होगा, सो क्या है मेरा ये पब्लिक IP है, मैं इसको हाइड रखूंगा because privacy reason. सो मैं यहाँ पे मेरा लोकल IP जो है ये है लोकल आईपी मैं इस सर्वर को लेता हूँ एंड यहाँ पे पोर्ट फॉरवर्डिंग एंड यहाँ पे लोकल पोर्ट में डालता हूँ 25, कस्टमाइज पोर्ट करता हूँ मैं, जो इसका बाय डिफॉल्ट होता है। ये आपको ये पोर्ट याद रखना है जो कि rdp के लिए यूज करना है, ये इसका बाय डिफॉल्ट होता है। ओके, सो मैं यहाँ पे बाय डिफॉल्ट वो कर दिया एंड यहाँ पे हम करेंगे एक चीज मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि जैसे पोर्ट कस्टमाइज करने का जो है एक और बेनिफिट है आपको कि अगर एक ही पब्लिक आईपी को आपके पास अगर एक ही पब्लिक आईपी है और आप चाहते हो उसको मल्टीपल लोकल सिस्टम को rdp पे जो है एक्सेस करने का, सो अगर आप बाय डिफॉल्ट यूज करोगे सो उस केस में आपको एक ही सिस्टम एक्सेस कर सकते हो, बट आप उसको कस्टमाइज करोगे सो आप उस केस में आप जितने भी सिस्टम आप एक्सेस करना चाहो एक पब्लिक आईपी को यूज करके, सो आप वो कर सकते हो। ये टॉपिक जो है, ये चीज आपको एक इंटरेस्टिंग है कि आप एक पब्लिक आईपी को यूज करके मल्टीपल सिस्टम को rdp के थ्रू एक्सेस कर सकते हो। ओके, सो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, मेरा ऑलरेडी ये पब्लिक आईपी को यूज करके सिस्टम बना हुआ है, मैं आपको एक्सेस करके भी दिखा दूंगा। एंड मैं अभी नया पोर्ट ओपन किया हूँ ये 2345, जिसके लिए अभी मैं दूसरे लोकल सर्वर को एक्सेस करूंगा। Then मैं यहाँ पे करूंगा ओके एंड then हम आएंगे IP4 policy के अंदर एंड ये पॉलिसी क्रिएट कैसे होता है वो चीजें मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगा क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा। सो मैं यहाँ पे पॉलिसी क्रिएट कर रखा हूँ, मैं इसको एडिट कर लेता हूँ because मुझे सेम जो है पॉलिसी यूज करना है। सो मैं यहाँ पे एडिट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं आऊँगा, मैं यहाँ पे ऐड कर लूँगा, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे मैं सर्च कर लूँगा मेरा क्या है, मेरा क्या था टेस्ट rdp। सो मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा एंड then मैं इसको कर दूंगा ओके। सो अब मेरा जो है ये एक्टिव हो गया होगा, आप चेक करोगे सो 0 पहले था बट आपका 1 हो गया है। आपको 0 यहाँ पे शो होगा इन the sense कि आपका एक्टिव नहीं हुआ है। ओके, सो ये मेरा अभी एक्टिव हो गया है और मैं इसको अभी एक्सेस करके आपको दिखाता हूँ। सो मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रहा हूँ, मैं पोर्ट डालूंगा 2345, then करेंगे कनेक्ट एंड यहाँ पे हम पासवर्ड डालेंगे एंड ये मेरा सिस्टम कनेक्ट हो जाएगा। ओके, मैं आपको दूसरा भी, ये मेरा ऑलरेडी कॉन्फ़िगर है सेम पब्लिक आईपी के थ्रू। सो मैं आपको अभी दूसरा सिस्टम भी आपको मैं कनेक्ट करके दिखाता हूँ जिसका पोर्ट नंबर है 3380। सो मैं इसको कनेक्ट करूँगा। सो मेरा यहाँ पे डिफरेंट सिस्टम जो है यहाँ पे कनेक्ट होगा। ये मेरा डिफरेंट सिस्टम है। Okay, thank you for watching this video. जय हिंद।